जो ब्यान है वो शिवराज सिंग चौहान के हटने का एक संकेद देता है और यह बताता है कि नए साल में पहले हफते में शिवराज सिंग चौहान की गद्धी को खत्रा है और उसके सित्य भी संगठर है वो दोजाज 24 के चुनाव को अपने लिए यह मान रहे हैं कि हमारी तै संत होने के बावजूत के हिंदुस्तान में हर मैला जो रसोई में काम करती है वो चाकू रखती है जो होता है वो सही तरीके से नहीं सोचता वह देखता है कि चार लोग चुप-चार बैठे हैं शांती से बैठे हैं उसे बड़ा बुरा लगता है कि वहां की जो मंत्री ने अब्यान दिया है वो सीधा कह रही है कि शिवराज सिंह चौहान के राज में मैलाएं शुरक्षेत नहीं है कानुन विवस्ता भंग हो गई है कार दोस्तों हिंद्वों इसमें आपका स्वागत है आपका सर कल लेक बैन हमारे सामने आया है प्रक्या ठाकुर योगी सांसा द अब तक क्योंकि विपक्षार रहे कि राश्डरों का मुकदमा दर जो बयान यह है कि हिंदू महिला है अपने घर में चाकू रखें और वह भी तेज धार करके ताकि दुश्मनों से वह निपटने के काम हा सके हिंदू का उन्होंने इस्तमाल क्या है यह तो कहते सभी महिला करें दो क्या मतलब निजासके देखें आ बड़े और हम लगाले ने क्यों अरड को और उसके सित्य भी संगठन है, वो दोजाच 24 के चुनाव को अपने लिए ये मान रहे हैं कि हमारी तैयारिया से शुरू हो गई है, अभी जो चुनाव हुए जिसमें नतीजे आए, उसमें हम देखते हैं कि गुजरात को छोड़कर बाकी सब जगें भार्चे जनता पार्टी सब्सक्राइब भार्चे जनता पार्टी को बड़ी मुश्किल हुई और वो हर जगें हारे हैं और हारने के बाद उनके अंदर एक संदेश किया है कि जनता उनके खलाब है अब भार्चे जनता पार्टी के एक ही रण नीती है जो कि 1925 से जब्से आरिसस की स्थापना हुई तब से उनकी नीती है कि हिंदू मुसल्मान करो और हिंदू चुकी मैजर्टी में आये तो मैजर्टी का प्रग्या ठाकुर ने कहा हम जो है हिंदू मैलाओं को एक धारदार चाकू अपने घर में रखना चाहिए वैसे तो उनका बड़ी बेहुदी बात है कि उन्हें कि हिंदूस्तान में हर मैला जो रसोई में काम करती है वो चाकू रखती है और हर चाकू में धार होगी तब ही वो से सब्सक्राइब और उसका इस्तिमाल कर सकेगी तो चाकू में धार लगा कर रखे यह कहना ऐसे ही है जैसे आप टॉइलेट में जाकि कहो कि महां पर पानी चांग कर दो पर फद्सक्राइं आप यह लुड़ा कर साफ करने के लिए पर लिए कागज होना चाहिए जो रखना चाहिए तो यह जो बात है यह इसलिए है क्योंकि उनके व्हत्तव में सिर्फ उन्हों ने जान Bouch कर लेंदू शब्द को वहां गुसेलाया मुसलिम मैलां जब बरफी काते हैं तब चाकू का इस्तिमाल होता है। तो चाकू में धार होनी चाहिए, यह एक ऐसा वक्तव है, जैसे जो कहना चाहिए, कि सूरज को रोज निकलना चाहिए, चांद को फूर्ण मार्शी के दिनाना चाहिए, यह ऐसी बाते हैं, यह बताते हैं कि इन लोग का जो दिमागी दिवाली अपना है, जो आईक्यू है, व हम बोलते हैं, तो हिंदू शब्द का चौक लगा कर जो से कहा है, उस ही से यहां पर आपने सवाल किया, अधवाई कोई सवाल नहीं आता है, कोई काई जी महिलाओं को अपने घर में चाकू को जो धार लगा के रखना चाहिए, या अपने बरतन माच के धोके रखने वो देखता है कि अगर चार लोग चुक चाप बैठे हैं, शांती से बैठे हैं, प्रेम से बैठे हैं, तो उसे बड़ा बुरा लगता है, वो कहेगा है, मार पीट हो जाए, जगला हो जाए, फिर वो कहेगा जी अब हम शांती यात्रा निकालेंगे, तो इसलिए हमेशा रा आज में आपके परिवार में हमेशा कोई ना कोई ऐसा काम करेंगे जिससे की आपको तकलीफ हो सर यह तो होगी प्रग्य ठाकुर क्योंकि वह भौपाल से हैं सांसा देवा की वहीं की एक मंत्री और है जो मद्यप्रदेश की मंत्रे उशा ठाकुर इससे पहले ने एक दिन पह आप है चार बार की मख्य मंत्री है क्या कोई और चीज नहीं है इसके कारण जाके वोट मांग ले जनता के बीच कैसी पॉलराइजेशन का एक तरसे खिल होने वाला है देखिए ऐसा है अगर भारत्य दिनता पार्टी को लगता है कि देश में अमंचैन गलत है तो उने सबस अगर आपको देश में अमंचैन से दुश्मन है तो भारत सरकार को चाहिए पहले अमंचैन को बरबाद करने के लिए उने जो है इंडियन आर्मेक्ट जो है उसे रद्द करना चाहिए और सब आदमी को कह वे तुम्हें जितनी तुमारी हैसेत है उतना आप अपना खर्च करो और हत्यार खरीद लो उससे पहले भी बहुत बार यह हुआ है कि हर आदमी को तरशूल रखना चाहिए हर आदमी को भाला रख पत्रह है सरकार विफल हो गई है सरकार कानून व्यवस्ता का पालन कराने में गुंड़े बदमाशों को काबू में रखने में अस्वल हो गई है और इसका मतलब है कि मद्द परदेश की इस्तिती ऐसी खराब है कि वहां पर चुनाव से पहले वहां पर राश्पती शाषन पर आश्पती शाषन के बाद गवनर के तहीं है क्या वहां की कानून व्यवस्ता में आगए है तो आज की समय में मुझे लगता है कि वहां की जो मंत्री ने ब्यान दीया है वो सीधा कह रही है कि शिवराज सिंग चोहान के राज में मैलाएं सुरक्षित नहीं है, कानून विवस्ता भंग हो गई है और इसलिए यह उचित केस है जिसमें कि वहाँ पर या तो मुख्यमंत्री को बदला जाए और या वहाँ पर रास्पति शाषन लगे है कि नुटा के शारी वे चैय उन्होंने ब्यान दिया है कि वहाँ पर मुख्यमंत्री को बदला जाए जैसे वहाँ पर गुज्रात में मुख्यमंत्री बदला गया था अच्छा अर के जा Ministri भगें जाएंगे और जो जिनकी भडास है के शिवराज सिंग चौहन को 20 साल हो गये तकरीमन राज करते हुए तो लोगों के उनके खिलाफ जो गुस्सा है तो एक तरह से यह प्रिग्या ठाकुर का ब्यान जो है और यह प्रिग्या ठाकुर का जो ब्यान दोनों का जो ब्यान है वह एक संकेद देता है और यह बताता है कि नए साल में पहले हफते में शिवराज सिंग चौहन की गद्धी को खत्रा है और उनको हटाकर दिल्ली बेजा जा सकता है और वहाँ पर एक नया मुख्यमंत्री बन सकता है और उसके लिए जो है बीजेपी के बहुत सारे लोग यह सो का है कि वो जो है केंदर में आकर देश की सेवा करें बहुत बहुत शुक्रिया सर आपने दोनों के भयानों की मतलब बता दे कि मत्यप्रजित से दो बयान हमारे सामने क्यों आए हैं इंडारेक्ली कहीं न कहीं यह सिवराज चौहन की सरकार पर एक तरह से सवाल उठा रहे ह कोई तो सकता है कि मैं आने वाले दिनों में विजयासर ने बताया जिस तरह का अनेलाइस क्या है तो उस पर आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं क्या सच में मध्यप्रदैस के अंदर पूरी कैमिनेट बदली जाएगी मुख्यमंत्री बदला जाएगा नीचे कमेंट किजि किसी और एपिसोड में रवंदर जी के आपसे मुलाकात कराएंगे तब तक के लिए जीजिए इजास्त